जय हिंद, स्वागत है आप सभी का। देखिए, अगर आपका सपना है एक सरकारी नौकरी पाने का, और वो भी ऐसी सरकारी नौकरी जो कि आपको देश की राजधानी दिल्ली में ही करने का मौका मिले, तो यहाँ पर एक ऐसी ही ज़बरदस्त वैकेंसी की जानकारी आपके लिए हम लेकर आ चुके हैं। ये जो आपकी वैकेंसी है Mts Multi Tasking Staff की रहने वाली है, जो कि आपकी DSSSB के द्वारा कंडक्ट की जाएगी। यहाँ पर इसमें सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल एग्जाम से ही आपका सिलेक्शन होगा। कहने का मतलब है कि न तो कोई आपका सेकंड टायर होगा, न कोई आपकी फिजिकल होगी, न कोई आपका हाइट एडजस्ट का मेजरमेंट होगा। सिर्फ एक एग्जाम दीजिएगा और यहाँ पर सिलेक्शन लीजिएगा। तो आपकी जो पूरी जानकारी क्या है selection process की वैकेंसी के बारे में, वो इस नोटिस के द्वारा चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। तो यहाँ पर ऑनलाइन तरीके से फॉर्म आपको फिल करना होगा, जिसकी स्टार्टिंग डेट रहेगी 8 फरवरी 2024 और लास्ट डेट है 8 मार्च 2024 रात के 12 बजे तक फॉर्म को आप फिल कर पाएंगे। तो अगर इस वैकेंसी के लिए आप इंटरेस्टेड हैं तो इन दो डेट के बीच में फॉर्म अपना आप फिल कर दीजिएगा। यहाँ पर इस वैकेंसी के लिए जो एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, अगर फ्यूचर में इस वैकेंसी से संबंधित कोई भी आपका नोटिस आएगा ना, तो वो आपका इस पोस्ट कोड के द्वारा भी आपको बता दिया जाएगा। तो 812/24 ये जो पोस्ट कोड है एमटीएस की वैकेंसी के लिए, वो आप ज़रा याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं वैकेंसी के बारे में। तो देखिए, जो पोस्ट है ना, वो तो आपकी एमटीएस की ही रहेगी। लगभग जितने भी आपके डिपार्टमेंट होंगे वहाँ पर एमटीएस का काम सेम रहेगा। लेकिन यहाँ पर एक जो चीज़ है वो आपको दिल्ली में जो अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं वो यहाँ पर अलॉट किए जाएंगे आपके सिलेक्शन के बाद। तो ये इस वैकेंसी में एक अनूठी चीज़ रहेगी। डिपार्टमेंट कौन-कौन से हैं तो वो जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, जो आपका डिपार्टमेंट है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, इसमें टोटल एक सौ चौरानवे वैकेंसी हैं, जिसमें यूआर, ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस, इसके अलावा फिजिकल हैंडीकैप्ड, एक्स-सर्विसमैन और स्पोर्ट्स पर्सन, इनकी कितने वैकेंसी हैं वो आप अपने जो कैटेगरी है उसके अनुसार चेक कर पाएंगे। जितने भी आपके डिपार्टमेंट हैं उन सभी में जो आपका पे लेवल है वो आपका सेम रहेगा लेवल 1, यानी कि जो स्टार्टिंग आपकी सैलरी बनेगी 18,000 प्लस में आपके अलाउंस। तो जो ग्रोस सैलरी है वो लगभग आपकी 30 से लेकर 32,000 के आसपास बनेगी और इन हैंड जो आपकी सैलरी है वो आप मान के चलिए कि 27 से 28,000 प्लस बनेगी। तो ये आपके जो है स्टार्टिंग सैलरी रहेगी। तो जितने भी आपके डिपार्टमेंट हैं, जैसे कि सोशल वेलफेयर में 99 वैकेंसी, इस तरीके से यहाँ पर अगर हम बात करें कि टोटल आपके कितने डिपार्टमेंट इस वैकेंसी में रहने वाले हैं।
तो यहाँ पर ये जो आपके सभी डिपार्टमेंट हैं वो आप चेक कर पाएंगे। टोटल पंद्रह आपके जो डिपार्टमेंट हैं वो यहाँ पर रहने वाले हैं, जिनको मिलाकर पाँच सौ सड़सठ ये जो आपकी वैकेंसी हैं वो यहाँ पर आउट की गई हैं। अब यहाँ पर जो आपका नोटिफिकेशन है इसमें क्या जो है एक चीज़ आपको दी गई है, जो आपका डिपार्टमेंट है ना उस डिपार्टमेंट के अनुसार आपकी वैकेंसी कितनी है, आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, एक्सपीरियंस आपको चाहिए या फिर नहीं, कितने आपकी सैलरी बनेगी वो आपको बताया गया है। लेकिन यहाँ पर जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनमें एम टी एस की जो क्वालिफिकेशन है वो मात्र आपके टेंथ पास रखी गई है। यानी कि अगर सिर्फ सिर्फ आप टेंथ पास है, दसवीं पास हैं तो इस वैकेंसी के लिए आप एलिजिबल हैं, फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। और पे स्केल आपको हमने बता दिया है कि सभी में आपका लेवल वन रहेगा। यदि हम बात करें आपकी एज लिमिट के बारे में तो यहाँ पर जो कम से कम आपकी एज है अट्ठारह साल, मैक्सिमम जो आपकी एज है वो सत्ताईस साल यहाँ पर रखी गई है। लेकिन यहाँ पर जो एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं इनको पाँच साल की छूट मिलेगी एज में, ओ बी सी को तीन साल की छूट मिलेगी। इसके अलावा जो आपके यहाँ पर डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं इनको अलग से यहाँ पर जो है कैटेगरी के अनुसार छूट जाएगी एज में। लेकिन यहाँ पर आपको ये बात जो है ध्यान में रखनी है कि जो आपका डिपार्टमेंट है Delhi subordinate service selection board यानी कि डी ट्रिपल एस बी, इसमें भी एम टी एस की वैकेंसी है, लेकिन इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो आपकी अट्ठारह से लेकर पच्चीस साल रहेगी। सेम इसी तरीके से जो आपका डिपार्टमेंट है प्लानिंग डिपार्टमेंट, यहाँ पर भी जो आपकी एज लिमिट है वो आपके अट्ठारह से लेकर पच्चीस साल यहाँ पर रखी गई है। प्लस में यहाँ पर जो आपका डिपार्टमेंट है डायरेक्टरेट ऑफ ऑडिट, इसमें भी एम टी एस की वैकेंसी है और यहाँ पर भी जो एज लिमिट है वो आपके अट्ठारह से लेकर पच्चीस साल रहेगी। तो यहाँ पर देखिएगा जो एज लिमिट है कुछ डिपार्टमेंट में आपके अट्ठारह से लेकर पच्चीस साल है और कुछ में आपके अट्ठारह से लेकर सत्ताईस साल है। वो सभी चीज़ें जो है आपको हमने यहाँ पर बता दी हैं। और यहाँ पर जितने भी आपके क्वालिफिकेशन है या फिर आपकी एज लिमिट है या फिर कोई भी आपके अन्य एक्सपीरियंस की जानकारी है, कोई सर्टिफिकेट है, उन सभी के लिए जो आपके क्रूशियल डेट है वो आपकी आठ मार्च दो हज़ार चौबीस है। यानी कि इस डेट तक जो आपकी एज है या फिर जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। अब हम बात करते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पर आपको हमने बता दिया है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका एक ही एग्ज़ाम होने वाला है, अगर हम बात करें इस एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में, तो जो आपका एग्ज़ाम है इसमें टाइम आपको टोटल दो घंटे का मिलेगा। 200 आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा, यानी कि 200 नंबर का ही एग्ज़ाम रहेगा और वन बाई फोर्थ यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की यहाँ पर आपको नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी। तो अगर हम बात करें ये जो आपके 200 क्वेश्चन हैं किस सब्जेक्ट से कितने रहेंगे, तो जनरल अवेयरनेस जीके से 40 question, general intelligence and reasoning ability इससे 40 question, arithmetic and numerical ability से 40 क्वेश्चन, हिंदी लैंग्वेज से 40 क्वेश्चन और इंग्लिश लैंग्वेज से भी 40 क्वेश्चन। तो टोटल यहाँ पर आपको जो है पाँच सेक्शन पाँच सब्जेक्ट दिए जाएंगे। हर एक सेक्शन से 40 क्वेश्चन आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से जो आपका एग्जाम है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो आपका फाइनल सिलेक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम है उसके आधार पर किया जाएगा। लेकिन एक बात आपको और याद रखनी है कि यहाँ पर जो आपको डिपार्टमेंट अलॉट होंगे ना, वो होंगे आपके मेरिट कम प्रीफरेंस के बेस पर, यानी कि आपके जो मेरिट है वो तैयार की जाएगी और आपसे प्रेफरेंस मांगी जाएगी कि आप किस डिपार्टमेंट में जो है अपनी जो पहली प्रेफरेंस है वो देना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपकी प्रेफरेंस होगी, जो आपके मार्क्स होंगे उसके अनुसार कट ऑफ बनेगी और उस कट ऑफ के आधार पर, उस प्रेफरेंस के आधार पर आपको डिपार्टमेंट अलॉट किए जाएंगे। ओके, तो ये थी आपकी कंप्लीट जानकारी। उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। आगे के लिए जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।